अभी तक हम लोग इकोनॉमिक्स में इकोनॉमिक्स की फ़र्स्ट बुक के बारे में पढ़ रहे थे, जिसको इंट्रोडक्टरी माइक्रो इकोनॉमिक्स बोलते हैं। आज उसमें हम लोग दो चैप्टर कंप्लीट कर चुके हैं तो आज हम दूसरी बुक से आपको चैप्टर स्टार्ट करेंगे, ठीक है? तो दूसरी बुक का नाम है हमारा इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट, क्लियर है? तो आप लोगों ने बुक्स परचेज कर ही ली हैं, तो अब स्टार्ट करते हैं हमारा इस बुक से पहला चैप्टर जो हमारा है, फर्स्ट चैप्टर है हमारा इंडियाज़ फॉरेन ट्रेड, क्लियर है? तो आप इस नंबर पे ना जाइएगा, ठीक है? जो इम्पोर्टेंट चैप्टर्स हैं मैं उनको पहले पढ़ाऊँगा और जो बचेंगे चैप्टर वो जब स्कूल ओपन होंगे तब आपको पढ़ाऊँगा, ठीक है? तो एक इम्पॉर्टेंट चैप्टर है इंडियाज़ फॉरेन ट्रेड, क्लियर है? तो यहाँ पे आपको चैप्टर के टॉपिक सॉरी हेडिंग में ही समझ में आ रहा होगा या चैप्टर नेम में ही समझ में आ रहा होगा कि इस चैप्टर में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, क्लियर है? तो ये चैप्टर स्टार्ट करते हैं एक क्वेश्चन से। तो क्या क्वेश्चन है? व्हाट इज़ इंटरनेशनल ट्रेड या जिसको फॉरेन ट्रेड बोलते हैं। इंटरनेशनल ट्रेड को ही फॉरेन ट्रेड बोलते हैं। सबसे पहले ये समझो ट्रेड क्या होता है। ट्रेड मतलब जो भी बिजनेस होता है, बिजनेस मीन्स सेलिंग या परचेजिंग जिस काम में होती है वो ट्रेडिंग कहलाती है, ठीक है। इंटरनेशनल मतलब क्या होता है या फॉरेन मतलब क्या होता है? अपनी कंट्री से बाहर दूसरी कंट्रीज़ में काम करना, ठीक, इसको बोलते हैं हम लोग इंटरनेशनल या फॉरेन, क्लियर है। अपने कंट्री से बाहर की कंट्रीज़ को हम लोग फॉरेन बोलते हैं। और जब इन जो दूसरी कंट्रीज़ हैं उनकी और अपने बीच में जब भी जब भी सेलिंग या परचेजिंग की एक्टिविटी स्टार्ट करते हैं हम लोग तो उसको बोलते हैं ट्रेड, ठीक। इन्हीं दो टर्म को मिला के बनाया हमारा फॉरेन ट्रेड, क्लियर है। मींस इंडिया से इंडिया के बाहर जितनी दूसरी कंट्रीज़ हैं उनके बीच में जो ट्रेडिंग होती है सेलिंग या परचेजिंग की, उसको बोलते हैं हम लोग फॉरेन ट्रेड। अब आइए इसके बारे में हम लोग समझते हैं। इसमें domestic production of certain goods may exceed their domestic consumption, ठीक। तो जब भी और कोई डोमेस्टिक गुड्स का हम लोग अपनी कंट्री में ही प्रोडक्शन करते हैं तो क्या होता है, कभी-कभी हमारी कंजम्पशन से बहुत ज़्यादा हो जाता है। What does a country do with its surplus output, ठीक। तब जो कंट्री है वो क्या करती है जब उसके पास एक्सेस प्रोडक्शन हो जाता है। जब भी किसी चीज़ का एक्सेस प्रोडक्शन होता है नॉर्मली क्या होती है वो चीज़ एक टाइम के बाद ख़राब होने लगती है।
तो इस तरीके से जो एक्सेस प्रोडक्शन हुआ है हमारे यहाँ, सरप्लस हुआ है, उसका कंट्रीज क्या करती हैं? It exports its other countries and earn money. अब जिस भी कंट्री में उसका कंजम्पशन से ज़्यादा अगर प्रोडक्शन हुआ है तो क्या करती हैं, जो एक्स्ट्रा होता है उसको दूसरी कंट्रीज़ को सेल कर देती हैं और उससे पैसे कमाती हैं या मनी कमाती हैं, ठीक है। तो हम लोगों ने यहाँ पे ये समझ लिया फॉरेन ट्रेड किस तरीके से करती हैं कंट्रीज़। जो भी उनके पास एक्सेस प्रोडक्शन होता है उसको वो क्या करती हैं, दूसरी कंट्रीज़ को सेल कर देती हैं, ठीक है। Every country in the world exports certain goods and imports certain others. तो दुनिया में जितनी भी कंट्रीज़ हैं उनके पास कुछ प्रोडक्शन एक्सेस होता है तो उसको बाहर सेल कर देती हैं दूसरी कंट्रीज़ को, और जिन प्रोडक्ट्स की कमी होती है उन प्रोडक्ट्स को दूसरी कंट्रीज से इंपोर्ट कर लेती है। क्लियर है सबको? एक्सपोर्ट इंपोर्ट सबको पता है क्या होता है, क्लियर है? Export and import of goods and services across different countries is called international trade. तो ये जो एक्सपोर्ट और इंपोर्ट होता है एक कंट्री से दूसरी कंट्री के बीच में, इसको ही बोलते हैं हम लोग इंटरनेशनल ट्रेड या फॉरेन ट्रेड। क्लियर है सबको? तो एक्सपोर्ट क्या होता है? अपनी चीज़ को दूसरी कंट्री को सप्लाई करना, और इंपोर्ट क्या होता है? दूसरी कंट्री की चीज़ को अपनी कंट्री में लेना। क्लियर है सबको? समझ में आ गया होगा कि इंटरनेशनल ट्रेड होता क्या है। चलिए आगे बढ़ते हैं इसी चैप्टर में। In the context of international trade, observe the following point. International trade से रिलेटेड कुछ पॉइंट्स ऑब्जर्व करते हैं। जैसे पहला पॉइंट है, while international trade is based on international specialization, international specialization is based on principle of comparative cost advantage. ठीक, जब भी इंटरनेशनल ट्रेड करते हैं तो वो किस पर बेस होता है? इंटरनेशनल स्पेशलाइजेशन पे। और ये जो इस इंटरनेशनल स्पेशलाइजेशन होता है ये किस पर बेस्ड होता है? Principle of comparative cost advantage. Means जब हम किसी चीज़ को, को अपनी कंट्री से बाहर सेल करते हैं तो ये देखते हैं कि उनको क्या एडवांटेज हो रहा है, ठीक है। तो चीज़ को परचेज करने से उनको किस तरह का एडवांटेज होगा, इस पर बेस होता है हमारा international trade.
सेकेंड पॉइंट है a country specialize in the production of that good which is it can produce at a cost lower than in other countries. तो जो भी कंट्री अपना सामान दूसरी कंट्रीज़ में बेच रही होती है तो इसका मतलब ये होता है कि उस कंट्री में उस प्रोडक्ट की जो प्रोडक्शन है वो बहुत ही ज़्यादा है और क्या है, बहुत ही ज़्यादा है और इफ़ेक्टिव सॉरी एफिशिएंट है। क्लियर है? मीन्स कम कॉस्ट पर ज़्यादा प्रोडक्शन कर रही है। मीन्स अदर कंट्री में जिस चीज़ की कॉस्ट प्रोडक्शन जो है वो बहुत ज़्यादा आ रही है, वो अपनी कंट्री में उसकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम होने की वजह से उसका प्रोडक्शन ज़्यादा हो रहा है, है ना। इसीलिए उस कंट्री में क्या है, उस प्रोडक्ट के लिए स्पेशलाइज है कि इस कंट्री में ये सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस किया जा रहा है। थर्ड पॉइंट है, international trade thus facilitates export of goods to rest of the world at a price higher than in the domestic market. तो इंटरनेशनल ट्रेड में क्या होता है, इस तरीके के जो प्रोडक्ट स्पेशलाइज्ड प्रोडक्ट होते हैं उनको क्या करती है कंट्रीज़, दूसरी कंट्रीज़ को अपने मार्केट प्राइस से, मतलब जो जिस प्राइस पे वो अपनी कंट्री में सेल हो रहा है उससे ज़्यादा प्राइस पे वो क्या करती हैं, फॉरेन कंट्रीज़ को सेल करती हैं। फोर्थ पॉइंट क्या है, and it facilitates import of goods as a price lower than in the domestic market. और क्या करती हैं कि जो भी गुड्स दूसरी कंट्रीज से अपने कंट्री में मंगा रहे होते हैं, वो जो मार्केट प्राइस होता है अपनी कंट्री में उन गुड्स का, उससे कम रेट पे मंगा रहे होते हैं। क्लियर है? अब मान लीजिए जैसे इलेक्ट्रॉनिक आइटम है, ठीक, या IT sector से रिलेटेड आइटम है, वो फॉरेन से हम लोग इंपोर्ट कर रहे हैं, तो जो प्राइस पे हमें यहाँ पे एक कंप्यूटर मिल रहा है, है ना, एक फॉर एग्जांपल मानिए कंप्यूटर में मदरबोर्ड लगता है, ठीक है, तो वो मदरबोर्ड जिस प्राइस में हमें इंडिया में मिल रहा है, ठीक, जो इंडियन गवर्नमेंट होती है वो मदरबोर्ड को दूसरी कंट्री से जिस प्राइस पे हमें मिल रहा है उससे कम प्राइस पे इंपोर्ट करती है। क्लियर है? तभी तो कंट्री को ये जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट है इससे फ़ायदा होगा, नहीं तो नहीं होगा। These are the gains of international trade. इसी को क्या बोलते हैं, गेन बोलते हैं इंटरनेशनल ट्रेड में, या प्रॉफिट बोलते हैं। फिफ्थ पॉइंट है, also by offering a much wider size of the market International trade enhance opportunities of investment for the trading partners. अब क्या है इंटरनेशनल ट्रेड में? भाई नेशनल ट्रेड में क्या है, हमारे पास एक कंट्री ही है, उसी कंट्री में हमें सब अपना गुड्स जो है सेलिंग या परचेजिंग करनी है। लेकिन इंटरनेशनल ट्रेड से क्या होता है, ये जो मार्केट का साइज़ होता है वो बढ़ जाता है। ठीक है, मार्केट का साइज़ बढ़ जाता है, इस वजह से क्या होता है, उनको एक वाइड रेंज मिलती है मार्केट की, जिससे वो अपना बिजनेस इजीली रन कर सकें। ठीक, सिक्स पॉइंट आता है, higher investment leads to higher GDP growth. Higher investment, जब मार्केट साइज बड़ा होता है तो इन्वेस्टर्स भी मिलते हैं। ठीक, तो जितना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट होगा उतनी ही ज़्यादा जीडीपी हमारी ग्रोथ करेगी। ठीक, जिसको बोलते हैं ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट जो है हमारा वो ग्रो करेगा। Thus, it can be said that international trade serves as an engine of growth. इसलिए जो इंटरनेशनल ट्रेड होता है उसको हम क्या कह सकते हैं, इंजन ऑफ ग्रोथ भी कह सकते हैं। जो हमारी जीडीपी ग्रोथ है वो किसके इर्द गिर्द घूम रही है, जो इंटरनेशनल ट्रेड है हमारा उसके आसपास जो हमारी ग्रोथ है वो घूमती है। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं, INDIA'S FOREIGN TRADE। ये जो आपका बॉक्स है इसको आप देखिएगा किस तरीके से गेन मिलता है हमारा इंटरनेशनल ट्रेड में। ठीक, इसको समझिएगा, पता चलेगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग, INDIA'S FOREIGN TRADE at the time of independence. अब इंडिपेंडेंस के टाइम पे इंडिया का फॉरेन ट्रेड कैसा था इसको समझते हैं। Note the following observation carefully for a glimpse of INDIA'S FOREIGN TRADE at the time of independence. तो जो भी पॉइंट्स हम अब पढ़ेंगे उसी में हमें इंडिपेंडेंस के टाइम पे इंडिया के फॉरेन ट्रेड की झलक दिखाई देगी। ठीक, तो पहला पॉइंट है Indian economy suffered its colonial exploitation during the British regime. ठीक, ब्रिटिश टाइम में क्या था, इंडिया में कॉलोनियल एक्सप्लॉयटेशन बहुत ज़्यादा था, जिससे इंडियन इकोनॉमी सफ़र कर रही थी। सेकंड पॉइंट है the British used our national sorry natural resources as raw material for their domestic industrial output. जो ब्रिटिशर्स थे इंडिया के जो नेचुरल रिसोर्सेज थे उनको कहाँ यूज़ कर रहे थे, ब्रिटेन में यूज़ कर रहे थे। किस लिए, as a raw material. Clear है, और अपने आउटपुट के लिए यूज़ कर रहे थे। आगे बढ़ते हैं, Besides a source of raw material, the Indian economy was also exploited as a market for the British industrial goods. जो इंडियन मार्केट था उसको ब्रिटिशर्स किस तरीके से देखते थे? एक तो तरीका था कि as a source of raw material तो था ही इंडिया, साथ ही साथ क्या था, जो ब्रिटिश फिनिश्ड गुड्स था उसके लिए इंडिया को वो एक बहुत ही बड़ा मार्केट समझते थे। मीन्स अपना फिनिश्ड गुड इंडिया में ज़्यादा प्राइस पे सेल करते थे। Substantial exports of raw material from India gave some impetus to the volume of its international trade, which had significantly declined owing to the decay of Indian handicraft. तो इस तरीके का जो रॉ मटेरियल था उसका एक्सपोर्ट होने की वजह से इंडिया से रॉ मटेरियल जो कि जान थी इंडिया की, उसको क्या किया ब्रिटिशर्स ने, उसको एक्सपोर्ट कर दिया अपनी कंट्री को। ठीक है, इस वजह से क्या हुआ, जो इंडिया का जो हैंडीक्राफ्ट बिजनेस था वो क्या हो गया, डिक्लाइन हो गया। इंडिया में इंडिपेंडेंस के टाइम पे जो हैंडीक्राफ्ट बिजनेस था वो बहुत ही ज़्यादा हाई लेवल पर था। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। On the eve of independence our balance of trade was favourable. Independence eve पर क्या था, जो हमारा बैलेंस ऑफ ट्रेड था, मींस एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट क्या था, इंडिया के फेवर में था। ठीक, मींस जो एक्सपोर्ट थे वो ज़्यादा थे इंपोर्ट से। In 1946-47, excess of exports over import were estimated as of 31 crore rupees. तो in 1947-48 the balance of trade had shrunk to 14 crore. 1946-47 में क्या था, जो एक्सेस एक्सपोर्ट था ओवर इंपोर्ट वो क्या कितना था, 31 करोड़ रुपीस था। मीन्स इंपोर्ट से ज़्यादा एक्सपोर्ट हुआ था तो उसकी वैल्यू कितनी थी, बैलेंस कितना आ रहा था, 31 करोड़ था, जो कि सिकुड़ कर कितना हो गया 1947-48 में, ओनली 14 करोड़ हो गया। ठीक है। As regards direction of trade, it was largely confined, जिसको हम रिस्ट्रिक्टेड भी बोलते हैं, to Britain, simply because the British rulers exploited the Indian economy as a source of raw material and as a market for their exports. Clear है? इंडिया का ये जो डिके हुआ था, मीन्स इंडियन इकोनॉमी का ये जो डाउनफॉल हुआ था, किस वजह से हुआ था, सिर्फ और सिर्फ ब्रिटेन की वजह से हुआ था। ठीक है, जिसने क्या किया था, जो ट्रेड था, इंटरनेशनल ट्रेड, उसको रिस्ट्रिक्ट कर दिया था और किस वजह से? जो ब्रिटिश रूलर्स थे वो क्या चाहते थे कि इंडिया का जो नेचुरल गुड्स है उसको as a raw material use करना चाहते थे, जिसके लिए इंडिया को सबसे बड़ा एक्सपोर्टर उन्होंने बना दिया था रॉ मटेरियल्स का। क्लियर है ये? The composition of trade indicated backwardness of the economy as our exports includes largely of raw materials while our imports included largely of finished goods. तो इससे क्या हुआ, जो हमारा ये जो इस तरीके का ट्रेड था, इससे क्या हुआ, हम हमारी जो इकोनॉमी थी वो पिछड़ती चली गई और जो हमारा एक्सपोर्ट था उसमें ज़्यादातर हमारा रॉ मटेरियल बाहर जाने लगा और इम्पोर्ट में ज़्यादातर फिनिश गुड्स बाहर से सप्लाई करने लगे जो फॉरेन ट्रेडर्स थे वो। At the time of independence the volume of international trade was moderate. Independence के टाइम पे क्या था, जो इंटरनेशनल ट्रेड था वो बहुत ही कम था। Owing to the decay of Indian handicrafts during the British regime, however, the balance of trade was surplus. जो इंडिया का हैंडीक्राफ्ट बिजनेस था उसके गिरने के बाद से या उसके ख़त्म होने के बाद भी जो इंडिया का जो बैलेंस ऑफ पेमेंट्स था, सॉरी बैलेंस ऑफ ट्रेड था, वो क्या था, एक्सेस था। Means export is greater than import. Clear है? The condition of trade indicates backwardness of the Indian economy. जो भी कंपोजिशंस थे इन ट्रेड वो क्या इंडिकेट कर रहे थे, जो इंडियन इकोनॉमी है उसकी पिछड़ने को इंडिकेट कर रहे थे। As exports comprise largely of raw material and import comprise largely of finished goods. क्यों? क्योंकि इंडिया से ज़्यादातर जो रॉ मटेरियल था वो सब एक्सपोर्ट कर रही थी ब्रिटिश गवर्नमेंट और ब्रिटिश का फिनिश गुड्स इंडिया में सब इंपोर्ट कर रही थी। इसी वजह से क्या हुआ, जो इंडियन इकोनॉमी थी वो उसका डाउनफॉल स्टार्ट हो गया। क्लियर है? The direction of trade was restricted largely between India and Britain. जो ट्रेड था इंडिया और ब्रिटेन का, उसको सॉरी इंडिया का जो इंटरनेशनल ट्रेड था वो कहाँ रिस्ट्रिक्ट कर दिया था ब्रिटिशर्स ने, सिर्फ और सिर्फ इंडिया एंड ब्रिटेन के बीच में। इंडिया से जो भी रॉ मटेरियल जाएगा वो सिर्फ ब्रिटेन को जाएगा और सिर्फ ब्रिटेन ही क्या करेगी, अपने फिनिश गुड्स को इंडिया में सप्लाई करेगी। ठीक है, तो ये था हमारा India's foreign trade at the time of independence. Clear है ये? इंटरनेशनल ट्रेड हमने समझा, India's foreign trade at the time of independence समझा। ठीक है, तो ये वीडियो आप अच्छे से देखिएगा, समझिएगा, ठीक है? इन्हीं से रिलेटेड आपको क्वेश्चन भी मिलेंगे। और ये जो बॉक्स मैंने आपको बताया है गेन ऑफ़ इंटरनेशनल ट्रेड, इसको आप पढ़िएगा, समझिएगा और नहीं समझ में आए तो आप मुझसे पूछिएगा। क्लियर है? नेक्स्ट टॉपिक में हम लोग आगे बढ़ेंगे, जिसमें होगा India's foreign trade after independence. Clear है?